नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का agri coaching by Vikas sir परिवार में। हम लोग रोज़ agriculture के बेहतरीन प्रश्नों के साथ मुलाकात करते हैं। जैसा कि आप लोगों को पता है, कृषि विज्ञान से संबंधित जितने भी एग्जाम होते हैं, चाहे agriculture टीए हो, एसटीए, आईबीपीएस, एएफओ, double AO, agriculture supervisor, can supervisor, जो भी इस तरीके के एग्जाम होते हैं उनकी तैयारी से संबंधित प्रश्नों को रोजाना लेकर आते हैं। प्यारे विद्यार्थियों, जितने भी आप लोग हमारे चैनल से जुड़े हुए हैं, सबका हम agri coaching by Vikas sir परिवार में स्वागत करते हैं। आज की क्लास के अंदर दोस्तों 100 प्रश्नों को लेकर आए हैं, जो कि agriculture के किसी न किसी एग्जाम में ये प्रश्न पूछे गए हैं। तो इस वीडियो को शुरू से लेके लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं अपने फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। क्वेश्चन कह रहा है, राष्ट्रीय प्रसार सेवा शुरू हुई थी। तो आपको बताना है राष्ट्रीय प्रसार सेवा शुरू कब हुई थी। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों 2 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरपन। बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखेंगे दो। दो नंबर क्वेश्चन कह रहा है विश्व खाद्य दिवस मनाया जाता है। अच्छा क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट है। तो आपको बताना है विश्व खाद्य दिवस कब मनाया जाता है। तो याद रखेंगे दोस्तों, यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन, यानी कि 16 अक्टूबर को। क्वेश्चन नंबर देखेंगे तीन। तीन नंबर क्वेश्चन स्क्रीन पर है। क्वेश्चन कर रहा है किसान सूचना केंद्र की दूरभाषा संख्या क्या है। आपको बताना है किसान सूचना केंद्र की दूरभाषा संख्या क्या है। तो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर 1551। सब लोग जानते हैं यहाँ पर बी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। चार नंबर क्वेश्चन कर रहा है प्रसार शिक्षा शब्द जो है सर्वप्रथम कहाँ प्रयोग हुआ था। तो ये सबसे पहले प्रयोग हुआ था यूके में। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन। क्वेश्चन नंबर देखेंगे पाँच। पाँच नंबर क्वेश्चन कह रहा है कृषि में योगदान के लिए किसे भारत रत्न प्राप्त हुआ है। तो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर बी ऑप्शन सी सुब्रमण्यम को। यहाँ पर बी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चलते हैं छः। छः नंबर क्वेश्चन स्क्रीन पर है। क्वेश्चन कर रहा है कोन ऑफ एक्सपीरियंस किसकी सोच है। तो राइट आंसर हो जाएगा इजर डेल की। यहाँ पर सी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। सात नंबर क्वेश्चन कर रहा है अधिक अन्न उपजाओ अभियान शुरू हुआ था। तो यह शुरू हुआ था दोस्तों 1942 और 43 में। ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखेंगे आठ। आठ नंबर क्वेश्चन कह रहा है D W C R A कार्यक्रम के अंतर्गत लाभ पहुंचाया गया। तो ये महिलाओं को लाभ पहुंचाया गया था। ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर नौ पर।
क्वेश्चन नंबर नौ स्क्रीन पर आ चुका है। क्वेश्चन कह रहा है, जब कुल उत्पादन शून्य होता है, यहाँ आपको बताना है, जब कुल उत्पादन शून्य होता है तो क्या होता है? तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर डी ऑप्शन, यानी कि औसत और सीमांत उत्पादन दोनों ही शून्य हो जाएंगे। तो यहाँ पर डी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखेंगे दस। दस नंबर क्वेश्चन करा है, जब सीमांत उत्पादन बढ़ता है तो कुल उत्पादन क्या होता है? तो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर, यानी बढ़ती हुई दर से बढ़ता है, C option right answer. Question number देखेंगे ग्यारह। ग्यारह नंबर क्वेश्चन करा है, इनमें से कौन सा प्रक्षेत्र प्रबंधन का साधन नहीं है? नहीं पूछा है तो आपको यहाँ बता देना है दोस्तों उत्पादन और लागत फलन। यहाँ पर सी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखेंगे बारह। बारह नंबर क्वेश्चन स्क्रीन पर आ चुका है। क्वेश्चन कह रहा है, प्रक्षेत्र पर एक महत्वपूर्ण अचल और व्यय है, तो राइट आंसर हो जाएगा इसका, यानी कि भूमि किराया, B option right answer. Question number देखेंगे तेरह। तेरह नंबर क्वेश्चन कह रहा है, निम्न में से कौन अवसर लागत से संदर्भित होती है? तो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर बी ऑप्शन, यानी कि वैकल्पिक लागत, बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौदह आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। क्वेश्चन कह रहा है, जनसंख्या का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया? तो आपको बता देना है ये माल्थस के द्वारा प्रतिपादित किया गया था। सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। पंद्रह नंबर क्वेश्चन स्क्रीन पर है। क्वेश्चन कह रहा है, विभिन्न फसलों का एक समय पर कृषि क्षेत्र का अनुपात दर्शाता है, तो राइट आंसर हो जाएगा फसल स्वरूप दर्शाता है। सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। सोलह नंबर क्वेश्चन स्क्रीन पर है। क्वेश्चन कह रहा है, अधिशेष विपणन है, तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर कुल उत्पादन और माइनस यहाँ पर देखें परिवार, कुल परिवार आवश्यकता, यहाँ पर ए ऑप्शन हमारा राइट आंसर हो जाएगा, कुल उत्पादन कुल परिवार आवश्यकता, ये होता है अधिशेष विपणन। क्वेश्चन नंबर देखेंगे दोस्तों सत्रह। सत्रह नंबर क्वेश्चन कह रहा है, सफ़ेद गुलाब की प्रजाति कौन सी है? अच्छा क्वेश्चन है, तो तुषार जो है ये सफ़ेद गुलाब की प्रजाति है, बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। अठारह नंबर क्वेश्चन कह रहा है, सफ़ेद गेरुई प्रभावित करती है, तो ये प्रभावित करती है सरसों को, सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखेंगे उन्नीस। उन्नीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है, गेहूं में पुष्पगुच्छ का अपूर्ण विकास किसके कारण होता है? तो राइट आंसर हो जाएगा बोरान की कमी से, ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखेंगे बीस। बीस नंबर क्वेश्चन करा अंतर्राष्ट्रीय मक्का एवं गेहूं विकास केंद्र स्थित है, तो यह स्थित है दोस्तों मैक्सिको में। डी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर इक्कीस देखेंगे। क्वेश्चन कर रहा है डेपोग एक विधि है, तो ये पौध लगाने की विधि है। यहाँ पर बी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। क्वेश्चन नंबर देखेंगे बाईस। बाईस नंबर क्वेश्चन करा भारतीय खाद्य निगम की स्थापना कब हुई थी? आपको बताना है भारतीय खाद्य निगम की स्थापना किस वर्ष हुई थी, वर्ष बताना है। चलिए ऑप्शन देख लेते हैं। चारों ही ऑप्शन दोस्तों आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा यहाँ पर बी ऑप्शन, यानी कि उन्नीस सौ पैंसठ में। बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। तेईस नंबर क्वेश्चन कर रहा है हार्वेस्ट इंडेक्स शब्द दिया गया था, किसके द्वारा दिया गया था ये बताना है। तो ये डोनाल्ड के द्वारा दिया गया था। ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखेंगे चौबीस। क्वेश्चन कर रहा है कौन सा पॉली एम्ब्रियोनिक फल है? अच्छा क्वेश्चन है। तो आम जो है ये पॉली एम्ब्रियोनिक फल है। ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखेंगे पच्चीस। क्वेश्चन कर रहा है निम्न में से मक्के में सिंचाई की सबसे क्रांतिक अवस्था कौन सी है? तो मक्के में सिंचाई की क्रांतिक अवस्था बताना है। तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर वो हो जाएगा मिल्किंग स्टेज। सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखेंगे छब्बीस। छब्बीस नंबर क्वेश्चन स्क्रीन पर आ चुका है। क्वेश्चन कर रहा है राजस्थान में कृषि भूमि का क्षेत्रफल है, तो आपको बता देना है बीस मिलियन हेक्टेयर। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, भारत निम्न कृषि जलवायु खंडों में विभक्त है, तो राइट आंसर हो जाएगा पंद्रह। यहाँ पर ए ऑप्शन हमारा राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखेंगे अट्ठाईस। क्वेश्चन करा है केंद्रीय कृषि विश्वविद्यालय स्थित है, कहाँ पर स्थित है? तो ये इम्फाल में स्थित है। बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर उनतीस देखेंगे, राजस्थान का सर्वाधिक क्षेत्रफल कृषि जलवायु क्षेत्र में आता है, तो ये सबसे ज़्यादा शुष्क पश्चिमी मैदानी में आता है। सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। तीस नंबर क्वेश्चन देखेंगे, केंद्रीय बारानी अनुसंधान संस्थान स्थित है, तो ये स्थित है हैदराबाद में। सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर इकतीस आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। क्वेश्चन कह रहा है बारानी क्षेत्रों में वार्षिक वाष्पोत्सर्जन होता है, तो ये होता है दोस्तों वर्षा से अधिक। ये ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों यदि आप लोगों को वीडियो पसंद आ रही है, वीडियो को लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें, चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करना ना भूलिए। इसी प्रकार की वीडियो हम रोजाना शाम को आठ बजे आप लोगों के बीच में लेकर उपस्थित रहते हैं, जो कि आपके टीए के एग्जाम के लिए, एसटीए के एग्जाम के लिए काफ़ी मोस्ट और इम्पोर्टेंट साबित होगा। क्वेश्चन नंबर बत्तीस कह रहा है, भारत में कृषि योग्य भूमि का अधिकांश भाग वर्षा श्रेणी के अंतर्गत आता है। तो राइट आंसर हो जाएगा 750 से 1150 एम एम। बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। तैंतीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है, असिंचित क्षेत्रों के लिए गेहूं की उपयुक्त प्रजाति है। तो राइट आंसर हो जाएगा सी तीन सौ छः। डी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चलते हैं चौंतीस। चौंतीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है, गेहूं के प्लांट एरियोटाइप की अवधारणा किसने दी थी? तो गेहूं के प्लांट इंडियोटाइप की जो अवधारणा है ये दी गई थी दोस्तों सी एम डोनाल्ड के द्वारा। यहाँ पर बी ऑप्शन हमारा राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पैंतीस देखेंगे, अनुवांशिकी शब्द को दिया। तो अनुवांशिकी शब्द को किसने दिया ये बताना है। तो ये बैटसन के द्वारा दिया गया था। बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर छत्तीस देखेंगे। क्वेश्चन करा स्ट्रोमा और ग्रेना पाए जाते हैं। तो ये पाए जाते हैं दोस्तों क्लोरोप्लास्ट के में। यहाँ पर ए ऑप्शन हमारा राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सैंतीस स्क्रीन पर है। क्वेश्चन कह रहा है केंद्रक भित्ति और माइटोकॉन्ड्रिया नहीं पाई जाती है। तो ये नहीं पाई जाती दोस्तों जीवाणु के अंदर। यहाँ पर ए ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। जीवाणु कोशिका में माइटोकॉन्ड्रिया और केंद्रक भित्ति नहीं पाई जाती है। क्वेश्चन नंबर देखेंगे अड़तीस। अड़तीस नंबर क्वेश्चन करा है केंद्रक के अतिरिक्त डीएनए पाया जाता है। तो ये पाया जाता है दोस्तों माइटोकॉन्ड्रिया और हरित लवक दोनों में। सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखेंगे उनतालीस। उनतालीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है पर परागित फसलों में अंतः प्रजनन बढ़ाता है। क्वेश्चन ध्यान से पढ़ेंगे। पर परागित यानी कि क्रॉप पॉलिनेटेड फसलों में अंतः प्रजनन बढ़ाता है, इनब्रीडिंग बढ़ाता है। कौन बढ़ाता है, चलिए देख लेते हैं ऑप्शन। चारों ही ऑप्शन दोस्तों स्क्रीन पर आ चुका है। तो यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ए ऑप्शन, यानी कि समयुग्मजता। यहाँ पर ए ऑप्शन हमारा राइट आंसर हो जाएगा। चालीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है दोस्तों प्योर लाइन विधि प्रजनन के लिए होता है। तो ये होता है गेहूं के लिए। यहाँ पर डी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। इकतालीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है साइसर जो है ये शब्द ग्रीक शब्द से लिया गया है। तो राइट आंसर हो जाएगा किरोस। यहाँ पर A option right answer. Question number देखेंगे बयालीस, गेहूं में पर्लिंग इंडेक्स ज्ञात करता है, तो ये ज्ञात करता है दाने की कठोरता को। B option right answer. Question number तिरालीस देखेंगे, क्वेश्चन करा है थियोसिंटे पूर्वज माना जाता है, तो राइट आंसर हो जाएगा मक्के का। सी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। चौवालीस नंबर क्वेश्चन करा है दो पंक्ति वाले जौ का वानस्पतिक नाम है, तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों हॉर्डियम डिस्टिकन। बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। पैंतालीस नंबर क्वेश्चन करा है राजस्थान में देर से बुआई के लिए गेहूं की संतृप्त प्रजाति कौन सी है, तो वो हो जाएगी राज सैंतीस पैंसठ। B option right answer. Question number देखेंगे छियालीस, क्वेश्चन करा है किस राज्य में बाजरे का सर्वाधिक उत्पादन होता है, तो सब लोग जानते हैं राजस्थान के अंदर बाजरा उत्पादन सबसे अधिक होता है। सैंतालीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है भारत में उगाई जाने वाली सबसे पुरानी तिलहनी फसल कौन सी है, तो आपको बता देना है तिल है। बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। अड़तालीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है शक्ति प्रजाति है, तो शक्ति जो प्रजाति है मक्के की वैरायटी है। ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर उनचास स्क्रीन पर आ चुका है। क्वेश्चन करा कौन सा धान के लिए लाभकारी तत्व है, धान के लिए लाभकारी तत्व बताना है कौन सा है, तो यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा silicon. B option right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखेंगे पचास, क्वेश्चन करा निम्न में से किस उर्वरक का उत्पादन भारत में नहीं होता है, तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों म्यूरेट ऑफ पोटास। यहाँ पर डी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखेंगे इक्यावन, क्वेश्चन करा पौधों में पोषक तत्वों को अनिवार्यता की कसौटी का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था, तो ये किया गया था डी आई आर्नोन के द्वारा। ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। बावन नंबर क्वेश्चन कह रहा है कौन सा जीवाणु एन ओ टू को एन ओ थ्री में परिवर्तित करता है, तो नाइट्रोबैक्टर याद रखेंगे, B option Nitrobacter. Question number देखेंगे तिरपन, क्वेश्चन कह रहा है एनहाइड्रस अमोनिया में पाया जाता है, तो इसके अंदर दोस्तों बयासी प्रतिशत नत्रजन पाया जाता है। ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। चौवन नंबर क्वेश्चन करा है वी ए ए एम किसका अवशोषक बढ़ाता है, तो ये फास्फोरस का बढ़ाता है दोस्तों। वेम जो है फास्फोरस अवशोषण को बढ़ाता है।
क्वेश्चन नंबर देखेंगे पचपन। क्वेश्चन कह रहा है भारत में विकसित धान की प्रथम प्रजाति कौन सी है? तो आपको बता देना है जया। ये ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। छप्पन नंबर क्वेश्चन कह रहा है कॉपर की कमी से होता है। तो कॉपर की कमी से दोस्तों बाजरा में एरगट बीमारी हो जाती है। सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चलते हैं सत्तावन। सत्तावन नंबर क्वेश्चन कह रहा है दोस्तों, कार्बनिक मृदा में भार के आधार पर कार्बनिक पदार्थ की मात्रा होती है। चलिए देख लेते हैं ऑप्शन। चारों ही ऑप्शन दोस्तों आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। तो यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा डी ऑप्शन, यानी पाँच प्रतिशत से अधिक आपको याद रखना है। अट्ठावन नंबर क्वेश्चन कह रहा है लवणीय मृदा का पीएच होता है। तो इसका पीएच होता है दोस्तों 8.5 से कम होता है। बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर उनसठ कह रहा है मृदा जल के बीच उपलब्ध होता है। तो राइट आंसर हो जाएगा एक बटे तीन माइनस पंद्रह ए टी एम। ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखेंगे साठ। क्वेश्चन कह रहा है मृदा का पौधों के संबंध में अध्ययन को कहते हैं। तो इसको हम एडेफोलॉजी के नाम से जानते हैं। बी ऑप्शन राइट आंसर। इकसठ नंबर क्वेश्चन करा है मृदा क्ले कणों का आकार होता है। तो ये होता है दोस्तों zero point zero zero दो एम एम से कम होता है। D option right answer. Question number देखेंगे बासठ। निम्न में से कौन सा खनिज सबसे अधिक प्रतिरोधी है? तो राइट आंसर हो जाएगा क्वार्टज, आपको याद रखना है बी ऑप्शन। क्वेश्चन नंबर देखेंगे तिरसठ। क्वेश्चन करा है अम्लीय सल्फेट मृदाएं पाई जाती हैं। तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर बी ऑप्शन, समुद्र के किनारे का क्षेत्र। क्वेश्चन नंबर देखेंगे चौंसठ। चौंसठ नंबर क्वेश्चन कह रहा है एंटीसोल मृदा का मुख्य गुण है। तो ये हो जाएगा नवनिर्मित, डी ऑप्शन राइट आंसर। पैंसठ नंबर क्वेश्चन कर रहा है मृदा का सीधा कटाव जिसमें विभिन्न सतह होती है जाना जाता है, तो उसको हम मृदा उच्छेद के नाम से जानते हैं। बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर छाछठ आपके स्क्रीन पर है। क्वेश्चन कह रहा है रेगिस्तानी टिड्डी का वैज्ञानिक नाम आपको बताना है। तो रेगिस्तानी टिड्डी का वैज्ञानिक नाम होता है सिस्टोसेरा ग्रिगेरिया। बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखेंगे सड़सठ। क्वेश्चन कह रहा है राजस्थान में कौन सी गेरुई गेहूं में पाई जाती है? तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों पीली गेरुई, याद रखेंगे ए ऑप्शन राइट आंसर। अड़सठ नंबर क्वेश्चन कह रहा है रोपेलो सिफन मेंडिस एफिड प्रभावित करता है।
तो ये प्रभावित करता है दोस्तों मक्का को। डी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। उनहत्तर नंबर क्वेश्चन कह रहा है, धान का पुष्पगुच्छ होता है, तो ये दोस्तों पेनिकल होता है। सी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। सत्तर नंबर क्वेश्चन कह रहा है, इमर गेहूं का वैज्ञानिक नाम होता है, तो इमर गेहूं का वैज्ञानिक नाम होता है दोस्तों, उसको हम कहते हैं टेट्रिकम डाइकोकम। ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। इकहत्तर नंबर क्वेश्चन देखेंगे, राजस्थान में तिल के लिए N P K nitrogen phosphorus potash की संतुलित मात्रा कितनी रखते हैं? तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों बी ऑप्शन, यानी कि बीस, बीस और जीरो। नाइट्रोजन बीस, फास्फोरस बीस और पोटास की मात्रा जीरो रखते हैं। तो यहाँ पर बी ऑप्शन हमारा राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। क्वेश्चन नंबर देखेंगे बहत्तर, भारत का पहला कृषि विश्वविद्यालय स्थित है, कहाँ स्थित है? तो पंतनगर याद रखेंगे। डी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। तिहत्तर नंबर क्वेश्चन कह रहा है, राष्ट्रीय सरसों अनुसंधान केंद्र स्थित है, तो ये भरतपुर में स्थित है, सेवर भरतपुर। चौहत्तर नंबर क्वेश्चन कह रहा है, आर टी एम पैंतीस प्रजाति है, किसकी है? तो ये तारा मीरा की है। बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। पचहत्तर नंबर क्वेश्चन कह रहा है, बैर के शीघ्र पकने वाली प्रजाति कौन सी है? तो याद रखेंगे दोस्तों सेब। डी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चलते हैं छिहत्तर पर। वीडियो पसंद आ रही है तो लाइक जरूर करें, दोस्तों में शेयर करें, चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करना ना भूलिए। क्वेश्चन नंबर छिहत्तर स्क्रीन पर है। क्वेश्चन करा आम की किस प्रजाति में स्पॉन्जी उत्तक पाए जाते हैं? तो राइट आंसर हो जाएगा अल्फांसो के अंदर। सतहत्तर नंबर क्वेश्चन, केले में बंची टॉप है एक, तो यह एक प्रकार का दोस्तों विषाणु जनित रोग है। डी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखेंगे अठहत्तर, क्वेश्चन करा एप्पल है किस फल की प्रजाति है? एप्पल बताना है वैरायटी किसकी है, तो ये वैरायटी हो जाएगी अमरूद की। सेवेंटी नाइन नंबर क्वेश्चन कह रहा है आलू की ब्लैक हार्ट बीमारी जो है किसकी कमी से होती है? तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ओ टू की कमी से आलू के अंदर ब्लैक हार्ट हो जाता है। क्वेश्चन नंबर देखेंगे अस्सी, क्वेश्चन कह रहा है आम में फल गिराव रोकने के लिए टू फोर डी की संतृप्त सांद्रता रखते हैं, तो इसकी सांद्रता बीस पीपीएम से कम रखा जाता है। ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। इक्यासी नंबर क्वेश्चन कह रहा है गुलकंद का, गुलकंद एक मिश्रण होता है, तो गुलकंद जो मिश्रण होता है दोस्तों गुलाब के पेटल्स और चीनी का होता है। बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखेंगे बयासी, क्वेश्चन कह रहा है चुकंदर में परागण किसके द्वारा होता है? तो याद रखेंगे दोस्तों ये हवा के द्वारा होता है। सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। तिरासी नंबर क्वेश्चन कह रहा है सब्जी जिसमें सबसे ज़्यादा पानी होता है, तो सब जो सब लोग जानते हैं तरबूज के अंदर ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। चौरासी नंबर क्वेश्चन कह रहा है रोज मिक्स है, तो रोज मिक्स एक प्रकार का उर्वरक है। ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखेंगे पचासी। पचासी नंबर क्वेश्चन स्क्रीन पर आ चुका है। क्वेश्चन कह रहा है अमरूद की सूखा रोग अवरोधी प्रजाति कौन सी है? तो राइट आंसर हो जाएगा सरदार अमरूद। बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखेंगे छियासी। छियासी नंबर क्वेश्चन कह रहा है राजस्थान में चयनित बैर की प्रजाति उमरान बताना है किस राज्य में उगाई जाती है? तो ये उगाई जाती है दोस्तों तमिलनाडु में। यहाँ पर डी ऑप्शन हमारा राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखेंगे सत्तासी। सत्तासी नंबर क्वेश्चन स्क्रीन पर है। गार्डन फ्लावर बताना है पुस्तक जो है किसके द्वारा लिखी गई है? तो ये पुस्तक लिखी गई है वी स्वरूप के द्वारा। ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। अट्ठासी नंबर क्वेश्चन करा है चट्टानों का व्यवस्थापन मुख्य विशेषता है, तो ये विशेषता है दोस्तों जापानी बगीचों का। D option right answer. 89 number question करा अखरोट का उत्पत्ति स्थान बताना है, तो अखरोट का उत्पत्ति स्थान पश्चिमी पारसिया हो जाएगा। डी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नब्बे नंबर क्वेश्चन करा है निम्न में से कौन एक संपर्क स्पर्कीय शाकनाशी है? तो बताना है संपर्कीय शाकनाशी कौन सा है इसमें से, तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर पैराक्वाट जो है एक प्रकार का संपर्कीय शाकनाशी है। सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखेंगे इक्यानवे। इक्यानवे नंबर क्वेश्चन करा है गेहूं की चौड़ी पत्ती के खरपतवारों के नियंत्रण के लिए प्रयोग किए जाने वाला शाकनाशी कौन सा है? तो राइट आंसर हो जाएगा मेट सल्फ्यूरॉन। ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। बानवे नंबर क्वेश्चन कह रहा है गेहूं का अवांछनीय खरपतवार कौन सा है? तो अवांछनीय खरपतवार पूछा है तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा कन्वोवुलस आर्वेंसिस। यहाँ पर सी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। तिरानवे नंबर क्वेश्चन कह रहा है कौन सा कवकीय शाकनाशी है? तो कवकीय शाकनाशी आपको बताना है, तो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर ए ऑप्शन, यानी कि डिवाइन जो है एक प्रकार का कवकीय शाकनाशी है। ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखेंगे दोस्तों चौरानवे। क्वेश्चन करा है नियोचेटिना ब्रूची किस खरपतवार का जैविक नियंत्रण है? तो नियोचेटिना ब्रूची जो है ये बताना है किस खरपतवार का जैविक नियंत्रण है, तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर सी ऑप्शन, यानी कि आइकॉर्निया क्रेप्सिस। यहाँ पर सी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, आइकॉर्निया क्रेप्सिस। क्वेश्चन नंबर चलते हैं पंचानवे। पंचानवे नंबर क्वेश्चन कर रहा है, राष्ट्रीय खरपतवार अनुसंधान केंद्र स्थित है, तो ये कहाँ पर स्थित है? तो जबलपुर आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर देखेंगे छियानवे। क्वेश्चन कर रहा है कौन सा सी फोर खरपतवार है, कौन सा इसमें से बताना है सी फोर खरपतवार है। तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर डी ऑप्शन, यानी कि साई घास। डी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखेंगे सत्तानवे। क्वेश्चन कह रहा है खाद्य तिलहनों में किस खरपतवार के बीज की मिलावट की जाती है? तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा Mexican poppy. B option right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखेंगे दोस्तों अट्ठानवे। अट्ठानवे नंबर क्वेश्चन स्क्रीन पर है। क्वेश्चन कह रहा है बुआई से पहले मिट्टी में मिलाकर प्रयोग किए जाने वाला शाकनाशी कौन सा है? तो राइट आंसर हो जाएगा फ्लूक्लोरोलिन। ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखेंगे निन्यानवे। क्वेश्चन कह रहा है विधि प्रदर्शन की अवधारणा किसने दी थी? तो इसकी अवधारणा एस ए नेप के द्वारा दी गई थी। बी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सौ, जो कि आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन दोस्तों। क्वेश्चन कह रहा है टी और वी प्रणाली यानी टी एंड वी सिस्टम जो है सर्वप्रथम किस राज्य में शुरू किया गया था? तो राइट आंसर हो जाएगा राजस्थान के अंदर। सी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। आज की वीडियो दोस्तों हमारी यहीं समाप्त हुई। आप लोगों को कैसी लगी, पसंद आई तो लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें, चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करना ना भूलिए। इसी प्रकार के वीडियो रोजाना हम शाम को आठ बजे आप लोगों के बीच में लेकर उपस्थित रहते हैं, जो कि आपके टीए के एग्जाम के लिए, एसटीए के एग्जाम के लिए काफ़ी मोस्ट और पावरफुल साबित होगी। कल फिर मुलाकात करते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक सभी लोगों को धन्यवाद।